नमस्कार, आप सभी का स्वागत आपके अपने YouTube channel RNS education news में। दोस्तों गुड मॉर्निंग, सुप्रभात आप सभी को। तो इस वीडियो में बात करने वाले हैं नर्सिंग तथा पैरामेडिकल भर्ती। दोस्तों ये जो अपडेट है ये बहुत ही शानदार अपडेट है। इसमें दो जानकारियाँ मैं ऐड करके लाया हूँ। सिर्फ एक हाँ और ना का इंतज़ार और मिल जाएगी सूची की खुशखबरी, यानी चिकित्सा विभाग भर्तियों के लिए जो एक स्वांग रच रखा है स्वास्थ्य विभाग ने कि भाई न्यूली मिनिस्टर्स जो होगा, चिकित्सा मंत्री होगा नवनियुक्त, उससे कुछ अप्रूवल्स लेकर के हम इन चीज़ों को पूरा करेंगे। तो वो जो सौगंध खा रखी थी दोस्तों काम नहीं करने की, मंत्रियों के ऊपर जो छोड़ा गया था, वो हाँ और ना का एक इंतज़ार है। और उसके बाद ये सारा तिलिस्म जो है काफ़ी लंबे समय से चल रहा है, वो टूटने के आसार जहाँ तक लगता है मुझे नज़र आते हैं, क्योंकि एकमात्र ऐसा विभाग चिकित्सा विभाग जो भर्तियों के प्रोसेस को रोके हुए था, सिर्फ इस बात के लिए कि नए मंत्री महोदय से अप्रूवल लेना है। अप्रूवल की एक तरीके से आप लोग ये समझिए कि महज औपचारिकता का शब्द था अप्रूवल, जिसको लेना था कथित तौर पर चिकित्सा विभाग को। अब नए चिकित्सा मंत्री बन गए हैं, कल विभाग आवंटित कर दिया गया गजेंद्र सिंह खींवसर को, जो कि जोधपुर से आते हैं, लोहावट से। अब दोस्तों एक हाँ और ना का इंतजार है और जो खुशखबरी है वो मिल जाएगी हजारों बच्चों को। और बेसिकली दोस्तों ये एक भर्ती से जुड़ा हुआ मैटर है, लेकिन सभी भर्तियों के लिए इस हाँ और ना का इंतजार यहाँ पर रहने वाला है। मंत्री महोदय ने हाँ किया कि यस, आप लोग इस प्रक्रिया को डन कीजिए जल्दी से जल्दी, तो जितना जल्दी हो सकता आपको पोस्टिंग मिल सकती है। पहले खबर पर बात कर लेते हैं, फिर करेंगे बकवास तो, क्योंकि मैं करता रहता हूँ। देखिए दोस्तों, दैनिक भास्कर की खबर है, मैंने डाल दी थी टेलीग्राम पर सबसे पहले छः बज के एक, एक मिनट पर ही। दस साल बाद निकली थी फार्मासिस्ट भर्ती, फर्जी डिप्लोमा के चलते फिर अटकने का डर। ये यहाँ पर पूरी खबर है, पहले इस खबर को देख लीजिए। जो आप लोगों ने कल खबर देखी होगी, भाई 500 करोड़ का घोटाला कर दिया रजिस्ट्रेशन में, 18,000 रजिस्ट्रेशन कर दिया, ये वो वो सारी चीज़ें थी। अब फार्मासिस्ट भर्ती के लिए जो अभ्यर्थी टेंशन में है, वो भर्ती सरकार जल्द से जल्द पूरा करे, ये अभ्यर्थियों का कहना है। और जो प्रदेश से विभिन्न कॉलेजों से डिग्री डिप्लोमा करने वाले बच्चे हैं, जो जेनुअनली राजस्थान से पढ़े लिखे हैं, तो उनकी प्रक्रिया प्रारंभ कर दी जाए और बाहरी राज्यों से जिन अभ्यर्थियों ने डिग्री ली है वह उनका वेरिफिकेशन करा करके उनके बारे में निर्णय लिया जाए। इससे पहले फार्मासिस्ट भर्ती तेरह में निकाली गई थी, उसके बाद वर्ष 2018 में निकाली गई थी, 22 में 18 में निकाली थी। वो पेपर वो काफ़ी बार डेट आई थी परीक्षा की, फिर उसे फाइनली उसे रद्द कर दिया गया था। फिर 22 में आप लोगों को पता है, फिर 23 में दोबारा से तीन हज़ार सड़सठ पदों पर निकाली गई थी। दस्तावेज सत्यापन का काम पूरा हो चुका है और अन्य राज्यों की डिग्रियों की जांच चल रही है। इसी बीच फार्मेसी काउंसिल में फर्जी दस्तावेज रजिस्ट्रेशन पाए जाने के मामले सामने आ गए। इस बाद से भर्ती की प्रक्रिया आगे नहीं बढ़ रही है।
आठ भर्तियाँ सीफू ने निकाली थी, जिसमें से सात भर्तियों की प्रोविजनल सूची जारी कर दी है और एकमात्र ऐसी भर्ती फार्मासिस्ट है जिसकी प्रोविजनल सूची जारी नहीं की है। फार्मासिस्ट जो एसोसिएशन है, फार्मासिस्ट के जो अभ्यर्थी हैं, जो बच्चे हैं, वो लगातार मांग कर रहे हैं कि भाई जो वास्तविक लोग हैं, जो बिल्कुल सही है बेचारे, उनको तो कम से कम नियुक्ति दे दी जाए ताकि उनको तो अनावश्यक जो तनाव है, टेंशन है, चिंता है, वो ना करनी पड़े। देखिए यहाँ पर काफ़ी सारी उम्मीद है, ये कह रहे हैं फार्मासिस्टों के नेताजी रवि ओझा, ठीक है। अब देखिए दोस्तों, ये सारी चीज़ें ठीक है। अब देखिए एक हाँ और ना का जो इंतज़ार है वो कहाँ पर है। ये श्रीमान ओपी थाकन है, सीफू के डायरेक्टर हैं, इनके निर्देश में भर्ती प्रक्रियाएं हो रही हैं, यानी कि सीफू एजेंसी के डायरेक्टर हैं ये, स्वास्थ्य और परिवार कल्याण निदेशालय के। अब दोस्तों इसमें देखिए आप, दस्तावेजों के सत्यापन का काम चल रहा है। देखिए सरकार के निर्देश के बाद आगे बढ़ेगी प्रक्रिया, दस्तावेज सत्यापन का काम चल रहा है, इसलिए प्रोविजनल सूची जारी नहीं की गई है। किसकी, मतलब फार्मासिस्ट की बात कर रहे हैं। अगर सरकार से हमें निर्देश मिलेंगे कि प्रदेश से डिग्री डिप्लोमा करने वाले की सूची को जारी कर नियुक्ति प्रक्रिया को आगे बढ़ाया जाए तो हम यह काम प्रारंभ कर देंगे। देखिए ये कह रहे हैं ओपी थाकन साहब कि अगर सरकार कहती है कि भाई ऐसा करो, जो प्रदेश से राजस्थान से पास आउट जो बच्चे हैं उनकी प्रक्रिया शुरू कर दो, इनको नौकरी नियुक्ति दे दो, तो हम ये प्रक्रिया आगे बढ़ा देंगे। यानी कि कहीं ना कहीं सरकार से यस या नो, दो चीज़ों में से एक चीज़ यहाँ पर डिमांड कर रहे हैं ओपी थाकन साहब। दूसरा यहाँ पर देखिए, ये रवि ओझा उपाध्यक्ष राजस्थान फार्मासिस्ट एसोसिएशन, इनका कहना है कि भाई भ्रष्टाचार का खामियाजा हम क्यों भुगते। बिल्कुल सही बात है, राज्य सरकार को वास्तविक फार्मासिस्टों के साथ न्याय करना चाहिए, उनके प्रमाण पत्रों की जांच करते हुए उन्हें जल्द से जल्द नियुक्ति प्रदान की जानी चाहिए, ये यहाँ पर इनकी तरफ से कहा गया है। ठीक है दोस्तों, अब क्या है कि देखो हाँ और ना का चक्कर क्या है। देखिए नए मंत्री बने हैं, अब ये सारी की सारी जो जब ज्वाइन करेंगे वो अपने डिपार्टमेंट्स को, सारी चीज़ों पर चर्चा होगी, उसके बाद नए मंत्री महोदय पर डिपेंड करता है वो इन भर्तियों को लेकर किस तरीके से सोचते हैं। एक तो कई बार क्या होता है ना दोस्तों, कई मंत्री ऐसे होते हैं कि क्विक रेस्पॉन्स उनका होता है, इतनी तेज गति से वो चीज़ें करते हैं कि भाई बहुत जल्द इनको नियुक्ति दी जाए। एक ये होता है ना कि चीज़ें कहीं उलझी तो नहीं हुई हैं, ठीक है ना, तो उसमें थोड़ा ढीले होने की पॉसिबिलिटी बन जाती है। कुल मिलाकर के ये खबर अच्छी खबर है, ठीक है। और फार्मासिस्ट के जो बच्चे, बिल्कुल भी आप लोग घबराओ मत कि भाई ऐसा कुछ गलत होगा आपके साथ, बिल्कुल भी नहीं होगा। बस ये संगठित रहना है और प्रयास जरूर करते रहना। दूसरा यहाँ पर देखिए, कुछ बच्चों ने यहाँ पर फार्मासिस्ट भर्ती पूरी कराने के लिए ज्ञापन भी दिया। अजमेर से खबर है, ठीक है भाई, जिसकी भी खबर हो भाई इसका स्क्रीनशॉट ले लेना, क्योंकि आज के दैनिक नवज्योति समाचार पत्र में आई थी ये खबर, वहाँ से मैंने ये ली है, तो आप लोग देख सकते हैं। यहाँ पर भी इन्होंने मांग की है, ठीक है दोस्तों। तो इस तरीके से आप लोग फार्मासिस्ट के बच्चे मांग कर सकते हैं, ज्ञापन वगैरह लगा सकते हैं साथियों, ठीक है ना। तो ये जानकारी है साथियों, नए मंत्री महोदय बन गए हैं, अब संभवतः विभाग उनसे पूछेगा कि साहब क्या करना है भर्तियों को लेकर के, कब तक क्या करनी है, कैसे क्या करना है, वो एक तरीके से एक औपचारिकता मात्र है अप्रूवल, ठीक है ना। ऐसी कोई कागजी कार्रवाई नहीं करनी कि भाई ये वो, बस मंत्री महोदय से इस विषय के बारे में बातचीत करके मंत्री जी किस तरीके से काम चाहते हैं वो यहाँ पर एक तरीके से उसको अप्रूवल का नाम दिया गया कथित तौर पर, ठीक है दोस्तों। तो ये जानकारी थी, जल्दी सारी चीज़ें सॉर्ट आउट होंगी। कल मंत्री महोदय बन गए हैं, उम्मीद करता हूँ दोस्तों कि आने वाले जो अगले पचास बावन दिन जो हैं वो आप लोगों के लिए बेहतर साबित होंगे, ठीक है ना भाई। इकतीस जनवरी से पहले तो ये कमेंट करना छोड़ दो कि नियुक्ति कब मिलेगी। बहुत सारे लोग कमेंट इसी बात को लेकर के करते हैं कि नियुक्ति कब मिलेगी, बहुत सारी चीज़ें हर वीडियो में हम इकतीस जनवरी से पहले तो ये कह रहे हैं कि इकतीस जनवरी से पहले तो ख्वाब छोड़ दो कि नियुक्ति मिलेगी, उसके बाद कब तक मिलती है वो भी डिपेंड ऑन गवर्नमेंट, ठीक है, सरकार पर निर्भर करेगा कब तक वो चीज़ों को करती है। हम सिर्फ आप लोगों को ये उम्मीद दे सकते हैं, ये एक पॉजिटिव वे में आप लोगों को ले जा सकते हैं कि नियुक्तियां सारी होंगी, ठीक है। अब एग्जैक्ट डेट तो मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि कोई भी चिकित्सा का नेता बता दे, कोई भी ज्योतिष बता दे आपका कितने तारीख को मिल जाएगी, तो उसको भी चैलेंज है। तो नियुक्ति की डेट किसी को नहीं पता भाई, ठीक है, वो भगवान जाने और सरकार जाने, इसके अलावा कोई तीसरा आदमी नियुक्ति की डेट नहीं बता सकता। तो इकतीस जनवरी तक तो कुछ होना नहीं है, इकतीस जनवरी तक ये काम धाम कर लें अपने पूरे, वही बड़ी बात होगी, उसके बाद चीज़ें सॉर्ट आउट होंगी, ठीक है साथियों। तो टेंशन मत लिया करो। तो ये जानकारी थी। सो दोस्तों फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद, जय भारत। टेलीग्राम पर ज्वाइन कर लीजिए और इंस्टाग्राम पर फॉलो कर लीजिए। इंस्टाग्राम पर बहुत कम लोग फॉलो कर रहे हैं, वहाँ पर ये खबर जो है मिलती रहती है। ये जो खबर अखबार में जितनी भी खबरें आती हैं इंस्टाग्राम पर डेली आप लोग फ्री में पढ़ सकते हो, ठीक है, वहाँ पर सारी खबरें मिलती हैं। तो टेलीग्राम पर भी फॉलो कर दीजिए, इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर लीजिए, और ट्विटर चलाते हैं या एक्स प्लेटफॉर्म हो गया अब तो उस पर भी फॉलो कर लीजिए। यानी कि जहाँ पर भी आपको RNS Education News की आईडी नज़र आए किसी भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर, वहीं फॉलो कर लीजिए, आपको फ़ायदे मिलेगा, तमाम शिक्षा और नौकरी से जुड़ी खबरें मिलेंगी। धन्यवाद दोस्तों, फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद, जय भारत।